Hi, welcome to my channel. इस वीडियो में सॉल्व करेंगे question number 22। What price should Aslam mark on a pair of shoes which costs him rupees 1200 so as to gain 12% after allowing a discount of 16%? तो क्या कर रहा है, व्हाट प्राइस, कितने प्राइस जो है असलम को मार्क करना चाहिए एक पेयर ऑफ शूज पर, ठीक है। तो मतलब एमपी कितना सेट करना चाहिए असलम को, ये बोला हुआ है, जिसका कॉस्ट प्राइस है असलम को जो पड़ा है वो है 1200, ये कॉस्ट प्राइस सीपी दिया हुआ है उन पेयर ऑफ शूज का। So as to gain 12%, माने कि 12% का फायदा हो, इस तरह से वो कैसे मतलब कि मार्क प्राइस सेट करे। और 12% फायदा कब होना चाहिए, after allowing a discount of 16%, ठीक है। तो 16% का डिस्काउंट देने के बाद भी 12% का फायदा हो, इसके लिए असलम को पेयर ऑफ शूज का एमपी कितना सेट करना चाहिए ये पूछा हुआ है। तो हम क्या करेंगे कि पहले यहाँ पर हम एक बना लेते हैं फ्लो चार्ट। तो सीपी हो गया यहाँ पर, ये हो गया एमपी और ये हो गया एसपी। हमेशा यही होता है कंडीशन, सीपी से ज़्यादा होता है एमपी और एमपी से कम होता है एसपी, और सीपी और एसपी में हम Loss परसेंट या गेन परसेंट निकालते हैं, और एमपी और एसपी के बीच में जो है हमारा डिस्काउंट परसेंट होता है। तो हमेशा ये सीक्वेंस आप याद रखिएगा और इसका ही यूज़ करिएगा डायग्राम का, जब ऐसा क्वेश्चन पूछेगा तो। तो ध्यान दीजिए सीपी क्या दिया हुआ है यहाँ पर, सीपी दिया 1200, तो पेयर ऑफ शूज का जो सीपी है वो हो गया है 1200 रुपीज़। अब यहाँ पे गेन हो रहा है, तो गेन हो रहा है मतलब क्या, सीपी और एसपी के बीच में होगा गेन, है कि नहीं। तो गेन या Loss परसेंट जब भी होगा तो गेन परसेंट Loss परसेंट हमेशा सीपी और एसपी पर निकालते हैं। तो यहाँ पर दे दिया है 12% और डिस्काउंट यहाँ दिया है 16%, तो डिस्काउंट हमेशा क्या होगा, एमपी पर लगता है, तो एमपी पर लगेगा तो एसपी निकलता है यहाँ पर, तो ये हो गया 16% डिस्काउंट, ठीक है। तो क्या करेंगे हम यहाँ पर, देखिए सीपी पता है और गेन परसेंट पता है, तो हम पहले निकालेंगे एसपी। एसपी निकालने के बाद हमें डिस्काउंट पता रहेगा तो एमपी निकाल सकते हैं, ठीक है। बस यही सीक्वेंस हमें करना है। चलिए सॉल्व करते हैं। तो यहाँ पर हम पहले निकाल लेंगे सिंस, लिख देंगे यहाँ पर सिंस गिवन है CP of the pair of shoes, pair of shoes equal to 1200 rupees. अब यहाँ पर गेन परसेंट दिया हुआ है तो लिख देंगे gain percent, also gain percent is equal to क्या है 12%। तो हमें सीपी पता है पेयर ऑफ शूज का और गेन परसेंट पता है, तो हम निकाल सकते हैं SP of the shoes, SP of the shoes सॉरी शूज लिख रहा हूँ मैं, sorry, SP of shoes is equal to क्या हो जाएगा, यहाँ फॉर्मूला होता है एसपी निकालने के लिए सीपी मल्टीप्लाइड बाई हंड्रेड में प्लस करेंगे Profit परसेंट या गेन परसेंट जो भी रहेगा यहाँ पर अपान हंड्रेड, ये आपका फॉर्मूला है और इसका यूज करते हैं। तो सीपी क्या होया, यहाँ पर सीपी देखिए क्या दिया हुआ है, यहाँ पर सीपी ट्वेल्व हंड्रेड, तो ये हो जाएगा twelve hundred multiplied by hundred plus gain percent, gain कितना है ट्वेल्व परसेंट, यहाँ लिख दीजिए ट्वेल्व अपान हंड्रेड, राइट। अब यहाँ सॉल्व कर लेते हैं तो मिलेगा आपको ट्वेल्व हंड्रेड मल्टीप्लाइड बाई यहाँ मिल जाएगा वन हंड्रेड ट्वेल्व अपान ये हो जाएगा हंड्रेड, दोनों जीरो जिसके कैंसिल हो जाएंगे इस दोनों जीरो से, और ट्वेल्व से मल्टीप्लाई कर लेंगे तो ट्वेल्व टू जा ट्वेंटी फोर, ट्वेंटी फोर का four, two carry over and twelve one जा ट्वेल्व एंड टू, फोर्टीन का four, one carry over and twelve one जा वन थर्टीन, तो one thousand three hundred forty four rupees. ये है एसपी ऑफ द शूज, तो ये शूज का एसपी है। अब हमें निकालना है, एक्चुअली उसका जो निकालना है वो है मार्क्ड प्राइस, कितने पे मार्क करेगा असलम जो है, कितना उसको मार्क करना चाहिए कि जो भी कंडीशन दिया हुआ है वो फॉलो हो सके। तो यहाँ पर एमपी अब निकालना हमें है मार्क्ड प्राइस, तो हमें एसपी निकल गया और Loss परसेंट यहाँ सॉरी डिस्काउंट परसेंट दिया हुआ है सिक्सटीन परसेंट, तो हम निकाल सकते हैं। तो यहाँ लिख सकते हैं since discount percent, since discount percent is given as, uh, sixteen percent, okay, इसलिए so marked price of shoes of the shoes of the pair of shoes will be right, pair of shoes, तो क्या हो जाएगा मार्क्ड प्राइस। तो ये हम जानते हैं कि एमपी बराबर क्या होता है, फॉर्मूला होता है हमारा एसपी, जब एसपी दिया हो और डिस्काउंट परसेंट दिया हो तो फॉर्मूला होता है SP into hundred upon hundred minus discount percent. तो एसपी कितना हमारा है, ये हमारा अभी निकला हुआ है one thousand three hundred forty four multiplied by hundred upon, यहाँ पर होगा hundred minus discount percent means hundred minus, uh, sixteen percent, तो सॉल्व कर लेते हैं one three four four multiplied by यहाँ हो जाएगा हंड्रेड अपान, यहाँ पर हो गया एटी फोर, ओके, अब यहाँ कैंसिल आउट करते हैं तो यहाँ ट्वेल्व से कैंसिल आउट हो जाएगा, क्योंकि यहाँ देखिए ट्वेल्व से मल्टीप्लाई किया गया था ना, तो ट्वेल्व से ये भी कटेगा, ट्वेल्व सेवन जो होता है एटी फोर, यहाँ पे कटेगा तो ये देखिए ट्वेल्व से मल्टीप्लाई किया था इसमें तो ये इतना ही मिलेगा वन वन टू, सेवन वन जा सेवन, देखते हैं कटता है नहीं, सेवन वन जा सेवन और फोर बचा फोर्टी टू हो गया, सेवन सिक्स जा फोर्टी टू कट गया यहाँ पे, मीन्स यहाँ सिक्सटीन मिला, यहाँ पे हंड्रेड है तो मल्टीप्लाई कर देंगे, मिलेगा आपको सिक्सटीन हंड्रेड रुपीज़। यही आपका है मार्केट प्राइस, क्योंकि हमने वही निकाला है मार्केट प्राइस। और वो पूछा भी है कि असलम जो है कितना मार्क करे करना चाहिए असलम को, जिससे कि सिक्सटीन परसेंट डिस्काउंट देने पर भी ट्वेल्व परसेंट का गेन हो। Thank you so much for watching. यदि आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लीजिए, और यदि आप ऑलरेडी सब्सक्राइब कर चुके हैं thank you so much, like and share, bye.